ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको 1 जनवरी 2022 से मार्च 2022 के बीच का राशिफल बताऊंगा। इस बीच में नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। साल 2021 के बाद में अब सभी की नज़र 2022 पर रहेगी। 2022 कैसा रहने वाला है? साल 2022 में शनि का राशि परिवर्तन होगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कई राशियों का विशेष योग रहेगा। साल 2022 में कई राशियां बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। कई राशियों को कई प्रकार की परेशानियों का सामना भी देखने को मिलेगा। यहाँ अच्छी खासी तरक्की करेंगी। कई राशियों को माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होगी। वहीं कई राशियां पुत्र धन प्राप्ति का योग बन रहा है। कई राशियों को कई प्रकार की मुसीबतें भी देखने को मिलेंगी। ग्रह नक्षत्रों की चाल से व्यक्ति की राशि के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। ज्योतिष गणनाओं के अनुसार साल 2022 कई राशियों के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। ये राशि वाले नौकरी में खूब तरक्की करेंगे, साथ ही धन प्राप्ति के रास्ते भी इनके खुलेंगे। भगवान गणेश की कृपा से पुत्र प्राप्ति के योग भी बनेंगे, शादी के योग बनेंगे और परिवार में खुशी का माहौल भी रहेगा। सबसे पहले है मेष राशि। मेष राशि का योग बहुत ही अच्छा है। माता पिता का सहयोग, संपत्ति में वृद्धि, साथ ही नौकरी के क्षेत्र में विशेष सफलता मिलने वाली है। आय के क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी, पुत्र प्राप्ति के योग भी बनेंगे, साथ ही वाहन आदि का सुख भी आपको प्राप्त होगा। वृषभ राशि, भूमि जायदाद का आपको लाभ मिलेगा, माता पिता का सहयोग मिलेगा। आप अगर वस्त्रों का व्यापार करते हैं तो उसमें भी आपको विशेष सफलताएं मिलने वाली हैं। शैक्षिक कार्यों में भी सफलता मिलेगी, पुत्र संतान के योग भी आपके हैं। नौकरी में प्रमोशन, अगर आप नौकरी कर रहे हैं, प्रमोशन नहीं मिल पा रहा है, तब आपको प्रमोशन जरूर मिलेगा। घर में धार्मिक कार्यों की ओर आपका ध्यान जाएगा और संपन्न भी होंगे। बहुत ही अच्छा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। कर्क राशि, परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। कर्ज से मुक्ति व धन प्राप्ति के योग आपके बने हुए हैं। अगर आप कहीं नौकरी करते हैं तो विशेष सफलताएँ भी मिलेंगी और आपका बॉस आपसे प्रसन्न रहेगा। आत्मविश्वास बढ़ेगा। संतान धन प्राप्ति के प्रबल योग हैं। विद्यार्थियों को विद्या क्षेत्र में लाभ मिलेगा। साथ ही विशेष धन प्राप्ति और तरक्की के योग हैं आपके। सिंह राशि, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। कोई भी कार्य आप करेंगे तो पूरे आत्मविश्वास के साथ में आप करेंगे, आपको सफलताएं मिलेंगी। कार्यों के प्रति जोश व उत्साह रहेगा। नौकरी व कार्य क्षेत्र में विस्तार होगा। स्थान परिवर्तन के भी योग रहेंगे। अफसरों का सहयोग मिलेगा और खुद का व्यापार अगर आप कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा तरक्की भी आपको मिलेगी। आय में वृद्धि होगी। पुत्र प्राप्ति के, संतान प्राप्ति के योग भी आपके अच्छे हैं। आने वाले ये चार महीने आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाले हैं। कन्या राशि, आत्मविश्वास में वृद्धि, कुटुंब परिवार में धार्मिक कार्य संपन्न होंगे। संतान सुख में वृद्धि होगी। उच्च शिक्षा एवं शोध आदि कार्य आप कर रहे हैं तो आपको विशेष सफलताएं मिलने वाली हैं। मन में शांति रहेगी। माता पिता का और किसी बुजुर्ग का आपको विशेष सहयोग मिलेगा। साथ ही धन प्राप्ति कारक योग भी आपके बने हुए हैं। अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो विशेष सफलताएं आपको मिलने वाली हैं। वृश्चिक राशि, मन में शांति और प्रसन्नता के भाव रहेंगे। आपको संतुष्टि रहेगी। अपने व्यापार से, अपनी नौकरी से आप प्रसन्न रहेंगे। भगवान विष्णु की कृपा से आपको विशेष लाभ मिलने वाले हैं। शोध आदि कार्यों के लिए आपको दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। अनेक प्रकार की सफलताएं आपको मिलेंगी। बहुत ही अच्छा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। जो राशियों की मैं जानकारी दे रहा हूँ ये नाम के हिसाब से दे रहा हूँ। आपके नाम से जैसे आपकी सिंह राशि बनती है, आपकी मकर राशि बनती है या धनु राशि बनती है, तो आप अपने हिसाब से ये राशिफल जान सकते हैं। वही धनु राशि वालों को विशेष अच्छा योग है। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही लकी और भाग्यशाली रहने वाला है। अनेक प्रकार की सफलताएं आपको मिलेंगी। व्यापार अच्छा चलेगा। नौकरी में प्रमोशन मिलेंगे। कर्ज से मुक्ति मिलेगी। साथ ही संतान का सुख भी आपको मिलेगा। वैवाहिक जीवन आपका खुशियों से भरा रहेगा। महिलाओं को भी विशेष लाभ मिलेगा। वहीं विद्यार्थियों को भी विद्या क्षेत्र में विशेष लाभ मिलने वाला है। अगली जो राशि है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि का योग बहुत ही अच्छा है। गुरु के सहयोग से विद्या क्षेत्र में, कला क्षेत्र में तो आपको अपार सफलता मिलेगी मिलेगी। साथ ही संतान का सुख भी आपको मिलेगा। परिवार का सहयोग, मन में शांति प्रसन्नता के भाव रहेंगे।
वाणी में थोड़ी सी कठोरता आ सकती है, लेकिन उसमें आपको संयम रखना है। यही आपके असफलता का कारण भी बन सकती है। तो आप कोई भी कार्य करें, सोच समझ करके करना है, कहाँ पर कैसा बोलना है, इस बात का भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। ये जो राशियाँ हैं, ये बेहद ही शुभ रहेंगी जनवरी से लेकर के और मार्च तक। इन राशि वालों को विशेष सफलता मिलेगी। धन की ओर से हो, संतान की ओर से हो, नौकरी की ओर से हो या व्यापार की ओर से हो, आपको विशेष सफलताएं मिलने वाली हैं। तो महाकाल की पूजा आपको करनी है। साल 2022 की शुरुआत भी मासिक शिवरात्रि से हो रही है। तो सबसे पहले आप भगवान शिव जी का अभिषेक करें, नए साल की शुरुआत भगवान के नाम से करें। और एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपके प्रत्येक कार्य में जो भी रुकावटें आ रही हैं, किसी भी कार्य में अगर रुकावटें आ रही हैं तो आपको पूजा पाठ पे भी ध्यान देना है। अगर आप पूजा पाठ पर ध्यान देंगे, राशिफल भी आपका अच्छा रहेगा, तो आपको विशेष सफलताएं मिलेंगी। और सबसे मेन है विश्वास रखना। भगवान के प्रति, देवताओं के प्रति जैसा विश्वास होता है, वैसे ही इंसान को सफलताएं भी मिलती हैं। तो 2022 आप सबके लिए अच्छा रहे, शुभ रहे और भगवान की कृपा से आपको विशेष सफलता मिले। 2022 में आपको भरपूर धन की प्राप्ति हो, संतान का सुख मिले, यही हमारी कामना है। तो आप भगवान की पूजा पाठ करें और आपके हर कार्य सिद्ध होंगे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है जिसको सबको अपनी राशि के बारे में पता चल सके, और आप भगवान की पूजा पाठ पर ध्यान दें जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना भी पूरी हो। तो आप कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर लिखें और बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं।